स्टूडेंट्स गुड मॉर्निंग आज हम रीड करेंगे हिंदी रीडर का पार्ट तेईस पॉलीथीन जो हमने आपको अगले वीडियो में इसके बारे में समझाया। आइए हम इसके आज शब्दार्थों को पढ़ते हैं। तो यहाँ पहला शब्दार्थ है पॉलीथीन। पॉलीथीन मीन्स होता है प्लास्टिक की बनी हुई थैली। नेक्स्ट है विशेषाधिकार मीन्स होता है शेष रूप से प्राप्त अधिकार। ठीक है? नेक्स्ट है योजनाबद्ध मीन्स होता है पहले से निश्चित की हुई कार्य की रूपरेखा। नेक्स्ट है कालबेल मीन्स होता है दरवाजे पर लगी घंटी जिसके दबाने से निकलती, निकलने वाली आवाज़ किसी के आने की सूचना देती है। ठीक है, नेक्स्ट है रोगवर्धक मीन्स होता है बीमारी बढ़ाने वाला। ठीक है, आइए हम इसके सही जोड़ियों को देखते हैं। अनुभव विस्तार का नंबर क्वेश्चन है, सही जोड़ियाँ बनाइए। यहाँ है कूड़ा, पॉलीथीन, कार, स्कूटर, गंदा पानी, जल प्रदूषण, गंदगी, रासायनिक प्रदूषण, वायु प्रदूषण। तो कूड़ा हम कहाँ, कूड़ा से क्या होता है? गंदगी फैलती है। तो पहले में क्या आएगा? गंदगी। पॉलीथीन मीन्स होता है रासायनिक, पॉलीथीन से रासायनिक प्रदूषण बढ़ता है। कार, स्कूटर, वायु प्रदूषण, क्योंकि उनसे धुआँ निकलता है। और गंदा पानी मीन्स जल प्रदूषण। ठीक है, गंदा पानी में जल प्रदूषण। नेक्स्ट है खा नंबर क्वेश्चन, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला क्वेश्चन है, तुम लोगों को खालिस्तान इसलिए बढ़ गई। मतलब यहाँ पर जो प्रभाकर जी थे उन्होंने बच्चों से कहा कि तुम लोगों की शरारतें इसलिए बढ़ गई हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या आएगा? शरारतें। सेकंड है, नालियों का पानी खालिस्तान पर बहने लगा। नालियों का पानी सड़कों पर बहने लगा। ठीक है, आइए हम सेकंड नंबर क्वेश्चन देखेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्नों में। निर्देश, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में लिखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, विशाखा ने कचरा कहाँ फेंका? कहाँ फेंका था भाई? विशाखा ने कचरा सड़क पर फेंका था। कहाँ फेंका था? सड़क पर फेंका। ठीक है, विशाखा ने कचरा सड़क पर फेंका। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुष्कर ने प्रभाकर को देखकर क्या कहा? क्या कहा भाई? चाचा जी कितने सुंदर लग रहे हैं। प्रभाकर ने पुष्कर ने प्रभाव, प्रभाकर को देखकर कहा कि चाचा जी आप कितने सुंदर लग रहे हैं। ठीक है, सेकंड क्वेश्चन, थर्ड क्वेश्चन है, विशाखा ने किससे माफ़ी मांगी? विशाखा ने प्रभाकर अंकल से माफ़ी मांगी। मंटू काका के पास कौन सा वाहन था? मंटू काका के पास क्या था? कार था। ठीक है, कार थी, था नहीं, थी। फाइव नंबर क्वेश्चन है, पॉलीथीन को इकट्ठा करके क्या करना चाहिए? पॉलीथीन को इकट्ठा करके उसका वैज्ञानिक ढंग से निपटारा करना चाहिए। ठीक है, क्या करना चाहिए? पॉलीथीन को इकट्ठा करना चाहिए और उसका वैज्ञानिक ढंग से निपटारा करना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लघु लघु उत्तरी प्रश्न। निर्देश है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर तीन से पाँच वाक्यों में दीजिए। पहला क्वेश्चन है, नालियों का पानी क्यों रुक जाता है? पानी रुकने से क्या परेशानी होती है? तो इसका आंसर है, नालियों में पॉलीथीन के फंसने से पानी रुक जाता है। ठीक है, और पानी रुकने से क्या होता है, वो सड़क पर बहने लगता है और जिससे सड़कों पर आना जाना असंभव हो जाता है, क्योंकि वहाँ बहुत ज़्यादा गंदगियाँ फैल जाती हैं ना, इसलिए पानी रुकने से परेशानी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पॉलीथीन के प्रयोग से पर्यावरण को होने वाली हानियों के बारे में बताइए। क्या होता है हानियाँ से? पॉलीथीन रासायनिक प्रदूषण फैलाती है, इससे तरह तरह की बीमारियाँ हो जाती हैं। नेक्स्ट है, प्रभाकर के ऊपर कूड़ा गिरने पर उसकी क्या प्रतिक्रिया हुई? प्रभाकर के ऊपर कूड़ा जैसे ही गिरा, वह क्या हुआ, वह आ, आग बबूला हो गया, मतलब गुस्से में आ गया और उसके कपड़े गंदे हो गए, जिससे कूड़ा फेंका था, जिसने कूड़ा फेंका था उससे बहस होने लगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मंटू काका ने नालियों की सफाई ना होने का क्या कारण बताया? मंटू काका ने मंटू काका के अनुसार नालियों की सफाई इसलिए नहीं हो पाती क्योंकि लोग घरों के सामने वाहन खड़े रखते हैं। ठीक है, खड़े कर देते हैं या रखते हैं, तो इसलिए मंटू काका ने ये कारण बताया कि इसलिए नालियों की सफाई नहीं हो पाती है। ठीक है, तो ये थे हमारे आज के प्रश्न उत्तर और सही जोड़ी खाली स्थान मीनिंग। ठीक है, अब यहाँ देखते हैं हम भाषा की बात, इसे भी देखेंगे। नी, नी, दिए गए प्रश्नों को वर्तनी की शुद्धि है, है सही छांट कर उस पर गोला लगाइए। अब यहाँ पर आवश्यक शब्द को चार प्रकार से लिखा गया है, ठीक है, और जिसमें से हमें उस वर्तनी पर करना है जो दिए गए शब्दों में वर्तनी की अशुद्धि है, मतलब जो अशुद्ध वाक्य है उन पे सही शब्द छांट कर उस पर गोला लगाना। अशुद्ध वाक्य दिए हुए हैं चार और उनमें से जो सही है उसमें हमें गोला लगाना था। देखो आस आश्वयक लिखा है, आवश्यक लिखा है, आवश्यक लिखा है, आवश्यक लिखा है ना? तो सही क्या होता है? आवश्यक। इसी तरह से दिया है सु, सुविधा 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 और सुविधा, सुविध। तो सही क्या होता है? सुविधा। सु नहीं है तो सुविधा, छुटू के मात्रा आती है ना। इसी तरह से सड़क सड़क सड़क, यहाँ पर बिंदी नहीं है देखो, सक्कड़, तो यहाँ पर क्या है? सड़क। ठीक है, अब ये था कि आप के लिए होमवर्क है कि पर्यावरण विषय पर पाँच वाक्य आप लिख के लाएँगे, ये ये आपका होमवर्क है। ठीक है, कि पर्यावरण विषय पर आप पाँच वाक्य लिख के लाएँ। Okay, bye bye students, take care.